Hello everyone, good afternoon. I hope बहुत बढ़िया होंगे आप सभी एंड स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। तो इसी के साथ ही आज हम स्टार्ट करेंगे Class-4 का लेसन रहेगा सिक्स्थ और नेम है इसका आर्टिकल, पेज नंबर है 38। बुक का नेम है everyday English grammar and composition NEP aligned. और ये जो सा चैप्टर है आर्टिकल्स, ये कुछ आपके स्पेशल वर्ड्स होते हैं। अगर हम इनके बारे में कुछ जानना चाहें तो ये आर्टिकल्स एक स्पेशल वर्ड होते हैं और हमेशा यूज़ होते हैं नाउन से पहले या फिर नाउन की किसी भी फ्रेज से पहले, ठीक है। और फर्स्ट पेज पर ही आपको एक पिक्चर दिखाई दे रही है जिसके अंदर एक रेलगाड़ी है और इसके अंदर डिस्क्राइब करने के बारे में कि let's read how a child describe, कि एक बच्चा कैसे डिस्क्राइब कर रहा है कि उसने एक मूविंग ट्रेन के अंदर से बाहर के नज़ारे को कैसे फील किया है। तो ये आप रीड कर लेना। और साथ में ही दिया है रीड द पोएम अलाउड, आपने ज़ोर ज़ोर से बोलना है लाउडली इसको, यूजिंग इसकी इंटोनेशन भी और जो सी राइमिंग वर्ड्स हैं उसको बिल्कुल प्रॉपर ढंग से, और सर्कल करना है जहां आपको ए दिखाई दीजिए, एन दिखाई दीजिए और दा दिखाई दीजिए, ठीक है। ये आप सर्कल तो कर दोगे लेकिन इसने कहा क्यों है करने के लिए, इसका पर्पज़ क्या है, तो ये रहेगा। वो आपको बताना चाहता है कि जो सा आपका ये चैप्टर है आर्टिकल, इसके अंदर आपको ए फिल करना होगा और एन फिल करना होगा, ठीक है। या फिर किसी पर्टिकुलर थिंग के लिए क्या फिल करना होगा, दा, ए एन, इनका मीनिंग हो जाएगा एक, ठीक है। इनडेफिनेट आर्टिकल होते हैं ये दोनों, और दा होता है हमारा डेफिनेट आर्टिकल जो पर्टिकुलर चीज़ के लिए जाना जाता है। तो चलिए लेसन स्टार्ट करते हैं, कुछ नया सीखते हैं। आइए, इसमें दिया हुआ है थ्योरी के अंदर a and the are special words use before noun and noun phrase, जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया था कि नाउन से पहले लगते हैं। और इसने बोला ए और an are called the indefinite article, indefinite है ये, इसीलिए ये इंडिकेट करेंगे एनी पर्सन, एनिमल और थिंग। कोई भी पर्सन मिल जाए, कोई भी थिंग मिल जाए, उनके सामने हम ये लगा सकते हैं। और द डेफिनेट आर्टिकल हो गया, ये किसी पर्टिकुलर चीज़ या एनिमल के साथ ही लगाया जाएगा। जैसे कि हमारा है सन, मून, अर्थ, ये पर्टिकुलर है, एक है पूरी दुनिया में, जो चीज़, जो वस्तु एक है, या फिर अगर आप किसी की बात भी कर रहे हो और किसी को इंडिकेट भी कर रहे हो तो भी वो एक ही मानी जा रही है, तो इस सिनेरियो में हम दा का यूज़ करेंगे।
तो सबसे पहले इसने इनडेफिनेट आर्टिकल के बारे में बताया हुआ है कि ये अनिश्चित कैसे होते हैं। जो सा ए है हमारा हमेशा यूज़ होता है कॉन्सोनेंट के साथ, मतलब कि व्यंजन के साथ, और व्यंजन होते हैं हमारे कै कबूतर, ख खरगोश, ग गमला, ऐसे स्टार्ट होते हैं, ग ज्ञानी श्रेय तक जाते हैं ये। और फिर एन है, एन हमारा यूज़ होएगा वोवल से। वोवल होते हैं हमारे ए, ई, आई, ओ, यू ऐसे, और ये वोवल्स के साथ लगेगा, मतलब कि स्वर के साथ लगेगा, ए अनार, आ अम, इनके साथ। अभी ए अनार, आ अम तो थोड़े से ही होते हैं, जब हम छोटी क्लासों में सीखते हैं, ये ए एन आर वाले जब सीखते हैं तो ये तो दो ही लाइन में फिल हो जाते हैं, मतलब कि जो से थोड़े होते हैं ना उनके साथ तो लगेगा थोड़ा सा बड़े वाला आंसर। और ये कै कबूतर, ख खरगोश ये लिखते थे ना, इसके लिए तो हमारा पूरा पेज ही भर जाया करता था, तो इसके लिए हमारा लगेगा छोटे वाला आंसर। ये एज ए ट्रिक बच्चों को बताएंगे तो कर लेंगे, क्योंकि ये बच्चे फोर्थ क्लास के ही हैं। एज ए टीचर हम उन्हें बताएंगे ऐसे ट्रिक तो वो कर लेंगे, अदरवाइज़ नाइन्थ टेंथ में तो उनको पता लग जाता है कि साउंड वोवल की आ रही है या फिर कॉन्सोनेंट की आ रही है। अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल। ये था पेन, पेन के साथ ए क्यों लगा? अब पेन ऐसे लिखते हैं, पेन, ठीक है। अभी जो से पै है ना, पै व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है, कै कबूतर वाली सारी की सारी उसके अंदर आता है वर्णमाला के अंदर, तो हमारा ए लगेगा। अब देखो ये आगे है एलिफेंट, एलिफेंट ए से स्टार्ट हो रहा है, और वैसे भी ये वोवल्स है, आप हिंदी का भी देख सकते हो और इंग्लिश का भी देख सकते हो, वोवल में भी और साउंड में भी दोनों देख सकते हो। तो क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, एलिफेंट। अब हम करेंगे इसकी एक्सरसाइज स्टार्ट। और आपको पहले ही बता दिया कि जैसे ये हावर होता है, जिसका मतलब होता है घंटा, तो ये कॉन्सोनेंट में माना जाता है क्योंकि इसका एच क्या रह जाता है, silent. Initially consonant is silent, मतलब कि एच आपका साइलेंट रह जाएगा, और so that words begin with vowel sound. Okay, देखिए ए है, राइट ए एन, ए और an before the noun and the noun phrase given below. First है इग्लू, इग्लू दिया हुआ है। अब इग्लू ई से स्टार्ट हुआ तो इसके साथ क्या आएगा, ई किस में होता है, एन आर आम ई इमली, थर्ड नंबर पे ही आ जाता है, मतलब कि ये वोवल्स है, स्वर है, तो क्या आ जाएगा, एन। इसी तरह से होनरेबल है, ऑनरेबल, ये एच तो रह गया हमारा साइलेंट, और ओ से स्टार्ट हुआ तो वो ए बना, तो क्या हो जाएगा, एन। फिर है यूनिट, यूनिट ऐसे हो जाएगा, ये ऐसे स्टार्ट हुआ तो इसके साथ क्या आएगा, ए, ए यूनिट। फिर वन, वन को हम ऐसे लिखते हैं, अब इसका ओ मत देख लेना, मैं हमेशा हिंदी की ही साउंड देखती हूँ, ना कि वोवल्स देखने लग जाती हूँ कि फाइव वोवल्स हैं तो लगाऊँ, नहीं तो नहीं। आप स्वर देखा करो, उसके अंदर आपको इलेवन ट्वेल्व थर्टीन कुछ तो पता लगेगा। अब ये है वन, वैन है वन होता है तो ए लगेगा। नेक्स्ट हो जाएगा अमरेला, अमरेला ए से स्टार्ट हो रहा है ऐसे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन। फिर है कैटरपिलर, वो कै से स्टार्ट हुआ है तो क्या लग जाएगा, ए।
नेक्स्ट है यू एफ ओ, यू यह बना ऐसे, यह यू लिखते हैं तो इसके साथ क्या आ जाएगा ए। फिर एट्थ में भी यूज़र ए लगेगा और एशियन, एशियन ऐसे लिखते हैं ए, ए डी वाला, तो क्या हो जाएगा एन। टेंथ में हो जाएगा यूटेंसिल, यूटेंसिल का ही लिखेंगे यह इस तरह से, और इंडियन, इंडियन का ई लिखेंगे इस तरह तो एन लगेगा। फिर है प्रोफेसर, प्रोफेसर के साथ लगेगा ए, ए प्रोफेसर होता है। डन। अब हम करेंगे नेक्स्ट। इसके अंदर डेफिनेट आर्टिकल दिए हुए हैं जो हम बात कर रहे थे दा की, मतलब कि पर्टिकुलर पर्सन थिंक एनिमल्स के साथ जो लगाया जाता है। आप देख ही लो, इसमें फोर फाइव पॉइंट्स दिए हुए हैं। We use the when we speak of a particular thing, तो हम ये लगा देते हैं। या फिर एक ही बात का या एक इंसान का बार बार जिक्र हो रहा है तो बार बार वो वर्ड नहीं बोला जाता, उसकी जगह दा लगा देते हैं। जैसे हम प्रोनाउन का, जैसे Sita is intelligent, Sita is going to school, Sita is eating, बार बार सीता कहने की बजाय हम शी लगा देते हैं, शी इज़ ईटिंग। तो इसी तरह से बार बार अगर वही चीज़ आ रही है तो दा लगाएंगे second time. First time article use होगा, सेकंड टाइम दा। अब इसने बोला है we do not use the before uncountable noun. अगर आ जाए मिल्क, शुगर, वाटर, ये हम काउंट नहीं कर सकते, तो नहीं काउंट कर सकते तो लगाना भी नहीं है। थर्ड पॉइंट में बोला है we use the before countable noun that have been made particular. अगर पर्टिकुलर हो और वो अनकाउंटेबल हो तो आपको लगाना है। फिर है before things are only one of kind, ठीक है, धरती पे एक ही चीज़ है उसके साथ लगाना है, जैसे मून है, अर्थ है, सन है, स्टार्स के साथ मत लगा देना, वो बहुत सारे होते हैं। फिर आपको बताया गया है इसके अंदर रिवर आ जाए, सी आ जाए, ओशन आ जाए, माउंटेन रेंज आ जाए, बुक्स आ जाए, train, ship, airplane, aeroplane, famous building, newspaper के नेम आ जाए तो आपको दा लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर दैनिक भास्कर पढ़ते हैं ना तो सारी जगह दैनिक भास्कर, दैनिक जागरण सेम प्रिंट होके आउट होता है वो। अब हम करेंगे इसकी exercise B part. Choose the correct article to fill in the blanks and cross out. अब हमने क्रॉस भी लगाना है कि कहाँ पर यूज़ नहीं होता, वो भी हमने देखना है। फर्स्ट है this is a picture of unicorn. तो यूनिकॉर्न का यह मत, वो यह देख लेना, यू मत देखना। कभी आप कहते हो वोवल में आया था, लेकिन वोवल की साउंड देखो क्या है, तो इसमें आएगा ए यूनिकॉर्न। नेक्स्ट है who is the captain of the team, particular है, एक ही मिलेगा कैप्टन तो दा लगा देना। नेक्स्ट है An adult female sheep is called a ewe. फिर हो जाएगा metre is a unit of a measurement. और फिफ्थ में आपका कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं होगा और सिक्स में हो जाएगा आपका दा। क्यों होएगा? इसके अंदर दा तो इसीलिए लगाया गया क्योंकि यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री थी। यहाँ पर टालेस्ट ई एस टी दिखा, दिखाई दे रहा था ना आपको, तो which is the tallest building in the world, और वर्ल्ड तो एक ही है तो फिर पर्टिकुलर हो जाता है, इसीलिए दा लग गया। नेक्स्ट इसने बोला है आपको सर्कल करने हैं जहाँ पर आपको रोंग दिए गए हैं और उसकी जगह क्या यूज़ होगा वो बताना है। इसके अंदर दा स्टोरी था तो क्या हो जाएगा हमारा ए स्टोरी। बाकी आपको सेम राइट करना है एज इट इज़ जो दिया हुआ है, बस जहाँ पर करेक्शन है ना वहीं पर मैंने सर्कल कर दिए हैं और राइट भी कर दिए हैं। पूरा पूरा राइट करती तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता, तो आप अपने आप कर लेना, बस आप आंसर देख लीजिए कैसे होगा। यहाँ पे दा बुक नहीं आएगा, दा बॉय नहीं आएगा, ए बॉय आ जाएगा। यहाँ पर ए रिवर बैंक हो जाएगा, ए स्ट्रेंज, ए लेसन और आउट ऑफ वाटर। बाकी आपका ठीक है ये सारा, आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और हाँ, अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है इतना सारा सोल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए, वीडियो एडिटिंग बहुत सारा हो जाता है। अगर आप शेयर करोगे मेरी आपकी क्लास में मेरी वीडियो को, या आपका फ्रेंड्स का ग्रुप है या टीचर का ग्रुप है, तो मुझे हर एक सब्सक्राइब के बाद मोटिवेशन बहुत मिलता है कि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं। कमेंट करना, शेयर भी करना, लाइक भी करना और कनेक्ट रहना मेरे चैनल के साथ। डी पार्ट करेंगे अब, rewrite this passage correctly in your notebook. Notebook के अंदर हमने इसको करेक्ट फॉर्म में लिखना है, मतलब कि कहीं पर इसका छूटा हुआ है, ऊपर वाले में तो रोंग दे दिया था, हमने सही किया था, अब इसके अंदर कहीं ना कहीं ए एन और दा छूट गया है। अब देखो यहाँ पर है ए ब्राइट फ्यूचर आएगा, यहाँ पर ए ब्राइट फ्यूचर आएगा, यहाँ पर एज ए कंट्री ए लगाते जाना आप। नेक्स्ट में यहाँ पर आएगा दा, बेसिक से पहले आ जाएगा दा, और यहाँ पर ए काट देना, हेल्दी से पहले, हेल्दी फूड से पहले ए काट देना, एजुकेशन से पहले एन को काट देना और मनी से पहले दा को काट देना। मनी अनकाउंटेबल है, जिसको काउंट नहीं कर सकते तो उसके साथ दा भी महत्व लगा देना। तो फिर ये हो गया है हमारा। And thank you, I hope बहुत हेल्प मिली होगी आपको इससे, और जुड़े रहना मेरे साथ क्योंकि आपकी आने वाली क्लासेस में मेरा चैनल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल क्रिएट होएगा। तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी पहुंचाइए इसको। स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप ले सकते हो।